जब भी हम लोग भूत प्रेत या पैरानॉर्मल की बात करते हैं तो उसके अंदर हम हमेशा ये बात सबसे पहले सोचते हैं कि अगर कुछ ऐसा हो या फिर इस चीज़ के बारे में इंडिकेशन मिल जाए कि भाई यहाँ पे कुछ उल्टा सीधा है, भूत प्रेत होने की कोई शंका हो सकती है, तो उस चीज़ से या उस जगह से फटाफट से दूर चले जाओ। लेकिन कई लोग ऐसे होते हैं जो इधर अपनी ज़िद पे अड़े रहते हैं और फिर जब उनके साथ में कुछ ऐसा होता है जो अनएक्सप्लेनेबल होता है तो उन्हें समझ में आता है कि ये उनकी ज़िंदगी की कितनी बड़ी गलती थी। आज की कहानी भी वैभव नाम के एक ऐसे ही फैमिली मैन के बारे में है जो एक नए घर के अंदर शिफ्ट कर जाते हैं। वो घर उन्होंने बहुत ही मेहनत से खरीदा था और बहुत ही महंगा घर था वो। वो घर जो था न्यूली कंस्ट्रक्टेड था, कोई भी दिक्कत ऐसी नहीं कि बहुत पुराना घर हो या फिर लोग उस घर में आना ना चाहते हो, ऐसी कोई बात नहीं थी, या पड़ोसी अजीब बिहेव करते हो, नहीं। घर न्यूली कंस्ट्रक्टेड था और उन्होंने उस घर को खरीद लिया। उस घर में वो मूव इन करते हैं और जब वो मूव इन करते हैं तो उनके और उनकी फैमिली के साथ में कुछ ऐसी चीज़ें वहाँ पे घटती है जिस रास्ते से जब पर्दा उठता है तो उनके होश उड़ जाते हैं। तो क्या है पूरी की पूरी कहानी, ये मैं डिटेल में आपको बता देता हूँ। वैभव ने अभी-अभी ही मुंबई में एक बहुत बढ़िया यहाँ पे घर खरीदा था और उस घर के अंदर आज उनका पहला दिन था। वैभव जो थे ये भगवान में, भूत प्रेत जैसी चीज़ों में नहीं मानते थे। रीज़न ये था, पहले ही बता देता हूँ आपको कि ये पहले तो बहुत धार्मिक थे और एक बार इन्होंने भगवान से मन्नत मांगी कि भाई मेरे फादर जो है जिन्हें कैंसर है वो बच जाएं, लेकिन उनकी डेथ हो गई। उस दिन के बाद से ये पूरी तरीके से नास्तिक हो गए। इनका विश्वास ही उठ गया कि भगवान जैसी कोई चीज़ यहाँ पे एग्जिस्ट करती है। उस दिन जब वो उस घर में गए, उस घर के बीच वाले कमरे में उन्हें किसी कौवे के मंडराने की आवाज़ महसूस हुई। वैभव इस किस्म के इंसान थे कि उन्हें यहाँ पे जानवर वगैरह पसंद नहीं थे। वो बात अलग है कि उनके पास में एक बिल्ली भी थी जो उनकी बीवी ने खरीद रखी थी। उन्होंने जब पूरे इधर घर में देख लिया, उन्हें कौवा नहीं मिला, तो बीच वाले कमरे में उन्हें वो कौवा दिख रहा था। सबसे कमाल की बात उस कौवे के बारे में ये थी कि वो यहाँ पे वैभव के भगाने से भाग नहीं रहा था और लगातार वो वैभव को घूरे जा रहा था। वैभव ने यहाँ पे किसी तरीके से उस कौवे को भगाया और जो खिड़की वगैरह थी उसको यहाँ पे बंद कर दिया। उस दिन उनके साथ में कुछ भी अजीबो-गरीब नहीं हुआ। ऐसा नहीं कि लाइट फ्लक्चुएट हो रही है या कुछ हो रहा हो, नहीं, ऐसा कुछ नहीं। लेकिन जब रात में वो उस घर में सो रहे थे तो उसी बीच वाले कमरे में उनको उस कौवे के होने का एहसास हुआ। उन्होंने सोचा जो होगा देखा जाएगा, मैं सुबह जाकर के उस कौवे को भगा दूंगा। लेकिन ताज्जुब की बात ये थी कि जब वो सुबह गए तो उन्हें यहाँ पे एहसास हुआ कि कल दिन में उन्होंने यहाँ पे खिड़कियाँ बंद करी थी, तो वो कौवा यहाँ पे आया कैसे था। कौवा वहाँ पे कहीं पर भी मौजूद नहीं था, लेकिन हाँ, पूरी रात भर उस कौवे के यहाँ पे होने का एहसास उनको होता रहा। उनके घर के बाहर एक पीपल का पेड़ भी था। वहाँ पर जब उन्होंने देखा तो वो कौवा वहाँ पे बैठा हुआ उन्हें नॉन स्टॉप घूर रहा था। वैभव ने इन सब बातों पे ज़्यादा ध्यान दिया नहीं और आज उन्होंने अपनी वाइफ को कहा, जो अपने मायके में थी, कि आज तुम और बेटा दोनों के दोनों यहाँ पे आ जाओ। उनका बेटा कुछ चार पाँच साल का था। उन्होंने अपनी वाइफ को इसके बारे में बता दिया कि भाई मेरे साथ में कल ऐसा ऐसा हुआ है। उनकी वाइफ जो थी वो काफ़ी धार्मिक थी। उन्होंने साफ कहा, देखो अगर तुम गृह प्रवेश नहीं करवाओगे तो मैं तो उस घर में आने वाली हूँ नहीं। साफ सीधी बात है, वो घर यहाँ पे इस वक्त पे अशुभ है। वैभव ने बहुत बहस करी, अरे अभी तो न्यूली कंस्ट्रक्टेड है, इससे पहले तो कोई रहता भी नहीं था और जो रहता होगा वो चला गया ना, हमें क्या लेना देना है। उन्होंने साफ कहा, नहीं, तुम अगर गृह प्रवेश की पूजा नहीं कराओगे तो मैं नहीं आ रही। गृह प्रवेश के लिए उन्होंने एक पंडित को यहाँ पे बुलाया और कहा, पंडित जी देखिए फटाफट से दो तीन घंटे के अंदर अंदर ये सारा काम निपटा दीजिए और उसके बाद में मुझे अपनी फैमिली को लेने के लिए जाना है। पंडित यहाँ पे आया और जब वो घर की यहाँ पे सीढ़ियाँ चढ़ रहा था और घर के अंदर वो जैसे ही दाखिल होने वाला था, लिटरली वैभव ने ऐसा देखा कि किसी ने उस पंडित को पकड़ के खींचा और उसको बीस सीढ़ियों नीचे धक्का दे दिया। पंडित सीधा सीढ़ियों से नीचे जाकर के गिरा और उसको काफी चोट आई। फटाफट उसको हॉस्पिटल लेकर के जाया गया और पंडित ने जाते ही ये बात बोल दी, जितनी जल्दी हो सके इस घर को छोड़ दो, ये घर अशुभ है। इस घर के अंदर मुझे किसी औरत की प्रेजेंस फील हुई है और वो औरत जो है ना, वो किसी को भी यहाँ पे रहने नहीं देगी और जो भी इंसान अपने परिवार के साथ यहाँ पे आएगा वो औरत उसको तबाह कर देगी। मैंने देखा था उसको, वो तुम्हारा बीच वाला जो कमरा है ना, उसके गेट पे कोई परछाई मुझे दिखी थी और मैं तो बस यही कह सकता हूँ, इस घर को छोड़ दो। तुम्हें लग रहा होगा कि मैं पैसे बनाने की बात कर रहा हूँ, लेकिन नहीं बेटा, मैं तुम्हारा भला चाहता हूँ। वैभव नास्तिक आदमी थे ही, वैभव ने इन बातों को सीरियसली लिया ही नहीं। उन्होंने कहा ये पंडित जो है खामा खा पैसे बनाने की बात कर रहा है, अभी इक्यावन हजार की या एक लाख की पूजा की बात कर देगा और इतना पैसा मैं देने वाला नहीं हूँ। अपनी वाइफ को उन्होंने झूठ बोल दिया और कहा कि गृह प्रवेश की पूजा हो चुकी है, तुम आ जाओ। वाइफ जब इधर घर पे आई अपने बेटे को लेकर के, उन्हें बहुत ही अजीबोगरीब फीलिंग आने लगी। पहले सबसे पहले घर में घुसते ही उन्होंने उल्टी करी, जो कि एक अशुभ चीज़ मानी जाती है, और उन्होंने यही कहा, देखो मुझे तो लगता है ये घर जो है ना ठीक नहीं है, जल्द से जल्द अब हो सके तो इस घर को छोड़ दो। वैभव अपनी वाइफ पे चिल्लाने लगे, अभी अभी मैंने पचहत्तर लाख का मकान लिया है और तुम इसे छोड़ने की बात करती हो, इतना पैसा नहीं है मेरे पास में, अब जो है इधर ही है और इधर ही हमें रहना पड़ेगा। लगातार उनकी वाइफ को ये चीज़ फील हो रही थी कि उस घर के अंदर कोई है, औरत है कि आदमी है नहीं, लेकिन हाँ कोई तो वहाँ पे मौजूद था। और अभी भी वैभव को और इसी के साथ साथ उनके पूरे परिवार को एक कौवे की यहाँ पे आवाज़ सुनाई दे रही थी। वही कौवा जो बीच वाले यहाँ पे कमरे में था, वो कौवा अब बंद खिड़की के बाहर बैठ करके यहाँ पे लगातार शोर मचाया जा रहा था। वैभव का जो बेटा था ऋतिक, उसको इस घर के अंदर कोई अजीब चीज़ फील नहीं हुई। वैभव को हुई, वैभव की वाइफ को भी हुई थी। वैभव खैर मानने को तैयार नहीं थे, वो बात अलग है, लेकिन ऋतिक को कोई चीज़ अजीब नहीं लग रही थी। ऋतिक एक इस किस्म का लड़का था जो अपनी ही एक एडवेंचरस दुनिया में रहा करता था। होते हैं ना तीन चार साल के, पाँच साल के बच्चे जो हवा में देखते हुए बातें करते रहते हैं, नॉर्मल ही इमेजिनरी फ्रेंड्स बना लेते हैं। कुछ इस किस्म का लड़का था ऋतिक। वो यहाँ पे आकर के ये कहने लगा कि मुझे ना यहाँ पे बहुत अच्छा लग रहा है और पापा ये जो बीच वाला कमरा है ना, ये मेरा ही होगा और मैं इधर ही रहूँगा। वैभव ने पूछा तुम इधर क्यों रहना चाहते हो? उन्होंने कहा क्योंकि यहाँ पे एक आंटी है जो मेरी दोस्त बनना चाहती है। वैभव ने जैसे ये बात सुनी, उसको पंडित की कही हुई बात याद आई कि यहाँ पे एक औरत का साया है जो तुम्हें रहने देना नहीं चाहता। वैभव की जो वाइफ थी वो इस वक्त पे प्रेग्नेंट भी थी और एक बार जब वो यहाँ पे साफ सफाई कर रही थी, पाँच महीने की वो प्रेग्नेंट थी, अचानक से वो पेट के बल गिरी और उनका मिसकैरेज हो गया। वैभव के दिमाग में वो सारी बातें थी पंडित की, लेकिन अभी भी उन्होंने अपनी वाइफ को इधर कुछ नहीं बताया। वैभव का लड़का ऋतिक जो था वो अलग ही दुनिया में रहा करता था। चुपचाप वो उस कमरे में बैठा रहता, खाना वगैरह वो सब कुछ खाता था और किसी से वो बातें करता रहता था। ऋतिक की आदत थी, जैसे मैंने आपको बताया भी। लेकिन सबसे ज़्यादा कमाल की बात ये थी कि जो उनकी बिल्ली थी, जैसा मैंने शुरुआत में आपको बताया था कि वैभव के पास में एक पेट था, ऑल्दो उनको जानवर वगैरह पसंद नहीं थे, जो उनकी बिल्ली थी ना, वो उस घर के अंदर आने को तैयार थी ही नहीं। अब मैंने आपको पहले भी ये बात बताई है कि जो जानवर होते हैं, बिल्ली और कुत्ते जैसे खास तौर से जो जानवर हैं, ये बहुत आसानी से किसी भी पैरानॉर्मल एक्टिविटी को डिटेक्ट कर लेते हैं और बिल्लियों के बारे में खास तौर से ये बात कही जाती है। इसलिए आपने सुना होगा कि जब भी किसी भी भूत प्रेत की बात की जाती है तो उधर बिल्ली, कुत्तों जैसे जानवरों का जिक्र आमतौर पे किया जाता है, क्योंकि ये जानवर जो हैं ये ईजीली भूत प्रेत को नेकेड आइज से देख सकते हैं। वो बिल्ली बिल्कुल चुपचाप रहती थी, कमज़ोर वो हो जा रही थी। एक दिन जब वैभव उठे अपने घर में तो उन्होंने देखा कि उनकी बिल्ली पूरे घर में मौजूद है ही नहीं। लेकिन हाँ, एक चीज़ बहुत अजीब थी, बीच वाले कमरे से लेकर के उनके बाहर के गार्डन तक लगातार सिर्फ खून की बूंदें उन्हें नज़र आ रही थी। बिल्ली गायब हो चुकी थी और एक जगह पर जहाँ पे खून की बूंदें रुकी थी वहाँ पे जब गाड़ करके देखा गया तो वहाँ पे उन्हें अपनी बिल्ली की सरकटी लाश मिली। किसी को नहीं पता वो बिल्ली कैसे मर गई। ऋतिक से जब उन्होंने पूछा कि बेटा तुम्हें कुछ पता है कि कल इस बिल्ली के साथ में क्या हुआ, कि एकदम से बिल्ली कहाँ चली गई, तो उसने कहा हाँ, एक आंटी है जिन्होंने मुझे इस बिल्ली को मारने के लिए कहा था और कहा था कि जब तुम इसे मारोगे ना तो तुम्हें और सुकून मिलेगा। अब इस वक्त पे अगर कोई भी इंसान होता तो किसी तांत्रिक से बात करता, किसी पंडित पे जाता, लेकिन वैभव हद से ज़्यादा ज़िद्दी इंसान थे। ऋतिक की माँ को जब कुछ ना कुछ फिर भी लगा कि दाल में कुछ काला है, उन्होंने इधर वैभव को कन्फ्रंट किया और पूछा। वैभव लगातार ये बात बोल रहे थे, नहीं नहीं गृह प्रवेश तो हो चुका है, बहुत अच्छे से हुआ है, पंडित जी ने कहा है सब कुछ ठीक है, सब कुछ बढ़िया है। उन्होंने ऋतिक से पूछा कि बेटा तुम एक बार अपने पापा को बता रहे थे कि कोई आंटी तुमसे बात करती है, वो आंटी इस वक्त पे है तुम्हारे साथ? ऋतिक ने कहा, मम्मी वो आंटी जो है आपके पीछे ही खड़ी है और ना उनका जिक्र मत किया करो, उन्हें अच्छा नहीं लगता, वो आपको कुछ नहीं कहेंगी, किसी को कुछ नहीं कहेंगी वो, लेकिन हाँ उनके बारे में बात मत करो। और आप आंटी आप कुछ को, कोई दिक-, कोई दिक्कत नहीं, आप, आप कुछ ऐसे वो बोलने लगा अपनी माँ के पीछे हुए देखते हुए। उसकी माँ एकदम से पीछे मुड़ के देखती है तो पीछे कोई नहीं था। ऋतिक की माँ ने इधर कहा, बेटा वो दिखती कैसी है, एक बार तुम कुछ ब-, बना करके दिखाओगे मुझे? ऋतिक को पेंटिंग वगैरह का शौक भी था, तो उसने अपनी फैमिली फ़ोटो बनाई और फैमिली फ़ोटो के पीछे उसने एक काली औरत बनाई जिसके बाल बहुत लंबे थे, आंखें उसकी एकदम लाल थी। और कमाल की बात यह है कि इस वक्त पे फ़ोटो के अंदर वो ऋतिक की माँ को ही यहाँ पे घूर रही थी। उसने कहा, मम्मी ये है वो आंटी, वो मेरी बहुत अच्छी दोस्त है, वो किसी को कुछ नहीं कहेंगी, लेकिन आप ना इनको यहाँ से भगाना मत, अगर आप इन्हें भगाओगी ना तो ये वही करेंगी जो इन्होंने उस बच्चे के साथ किया। उन्होंने कहा कि, किस किस बच्चे के साथ इन्होंने कि, कि, क्या किया था? वही बच्चा जो आपके पेट में था। ये बात सुनते ही ऋतिक की माँ का दिमाग खराब हो गया, क्योंकि ये चीज़ जो थी ये बिल्कुल साफ थी कि इस घर में कुछ ना कुछ पैरानॉर्मल है। वो उसी दिन अपने मायके में गई और अपनी माँ को सारी बात बताई। उनकी माँ ने यहाँ पे कहा, वैभव को भी बुलाया, पूरी फैमिली को भी, और कहा, बेटा देखो तुम तो भूत प्रेत में न मानते नहीं, ना ही तुम भगवान में मानते, लेकिन एक बात याद रखो, ये ताबीज़ जो है ना इसको अपने साथ में रखो। अगर तुम ये ताबीज़ भी नहीं रखना चाहते इसको भी छोड़ दो, ये राख है, ये राख तुम समझ लो कि बस भगवान का आशीर्वाद है, शिव का आशीर्वाद है, इसको अपने साथ में रखो। और अगर तुम्हें कभी ऐसा लगे ना कि घर के अंदर, घर के किसी कोने में कुछ अपशगुन सा हो रहा है, तो एक बार उस जगह पे इस राख को फेंक करके देखना, तुम्हें सब मालूम चल जाएगा कि वहां पे कुछ अजीबोगरीब है या नहीं। अगर उस जगह से धुआं उठना शुरू हो जाए तो समझ लो घर के अंदर मौत तांडव कर रही है। वैभव ने अपनी सास की बात रखने के लिए उस राख को उठा लिया और इधर जो ऋतिक की माँ थी वो कह रही नहीं ऋतिक मेरे साथ ही रहेगा, तुम्हें उस घर में रहना है तो रहो, ऋतिक इधर ही रहेगा। ऋतिक जिद पे अड़ गया कि रहूंगा तो मैं उसी घर में, उसी बीच वाले कमरे में जिसे उसने सबसे पहले पसंद किया था। वो कौवा जो था जिसका मैंने जिक्र किया था, वो लगातार पीपल के पेड़ के बाहर ही बैठा रहता था और डायरेक्ट मैंने बताया था बीच वाले कमरे से पीपल का पेड़ दिखता था। ऋतिक लगातार उस कौवे को देखता था, वैभव भी देखते थे उस कौवे को। अब वो वही कौवा था या कोई और था इसके बारे में तो वैभव को कुछ नहीं पता, लेकिन हाँ वो कौवा 24 घंटे पहरा लगाए उनके घर के ऊपर बैठा हुआ था। वैभव जब घर में आए उन्होंने उस राख को एक कोने में रख दिया। उन्होंने कहा छोड़ो इन सब बातों को, पता नहीं ये लोग जो हैं इतने ज़्यादा अंधविश्वासी हैं, इनमें क्या ही मैं मानूं। लेकिन फिर भी उन्होंने एक्सपेरिमेंट के तौर पे एक बार को उस राख को उठाया, थोड़ा सा चुटकी भर उठाया, बीच वाले कमरे में एक कोने पर हल्का सा उसको ऐसे फेंका या कह सकते छिड़का। जैसे ही वो राख जमीन पे गिरी ना, उस जमीन में से धुआं उठने लगा। सेम वही हुआ जो उसकी सास ने कहा था। अब इस वक्त पे अगर कोई इंसान होता तो कोई ऐसा कदम उठाता कि वो इस घर से चला जाए, या नहीं घर से भी जाना चाहता तो किसी पंडित या तांत्रिक को बुलाए। वैभव इस वक्त पे भी जिद पे अड़े रहे। उन्होंने कहा इस राख में ही दिक्कत होगी, घर तो बिल्कुल ठीक है। दिन प्रतिदिन वो अपना मेंटल बैलेंस भी थोड़ा-थोड़ा यहाँ पे लूज करते जा रहे थे। पंडित ने उनको एक बात और बताई थी जो मैंने शुरुआत में नहीं बताई कि बेटा जब तुम इस घर में रहोगे ना, दिन प्रतिदिन तुम इस घर के गुलाम बनते चले जाओगे और जो इस घर से दूर जाएगा वो ठीक हो जाएगा, और एक वक्त ऐसा आएगा कि ये घर जो है ये तुम्हें निगल लेगा। अब ये सारी चीज़ें वो भले ही इग्नोर करना चाहते हों, लेकिन जो भी आंखों देखा वो देख रहे थे, उससे कैसे मुंह फेरें। अब आपने लोगों के बारे में सुना होगा, लोग कहते हैं भाई भूत प्रेत में हम आंखों देखा विश्वास तो करेंगे, नहीं तो नहीं करेंगे। वैभव ने अब अपनी आंखों से भी देख लिया था। मन में वो जानते तो थे कि घर में कोई दिक्कत है, लेकिन अभी तक ऐसा कुछ नहीं हुआ जिसके चलते वो इस घर से बाहर जाना चाहते हो। वो अभी भी अपनी वाइफ को ही ब्लेम कर रहे थे कि तुम्हारी ही गलती की वजह से तुम्हारा मिसकैरेज हुआ है। उस रात में वो सो रहे थे, सोते सोते उनको बीच वाले कमरे में से अपने बच्चे के यहाँ पे हंसने की आवाज़ आने लगी। उनको लगा रात के दो ढाई बजे के आसपास आखिर मेरा बेटा कर क्या रहा है। उठ कर के जब वो उस कमरे में गए और उस रात जो उन्होंने देखा, उसको देख करके उन्हें हंड्रेड परसेंट विश्वास हो गया कि उन्होंने इस घर में आने के बाद कितनी बड़ी गलती कर दी। उन्होंने देखा कि एक साया है, कुछ छः सात फीट का साया, उसने उनके बेटे को हवा में ऐसे उठा रखा है और उठाकर जैसे बच्चे को हवा में ऐसे फेंकते हैं ना, फिर कैच कर लेते हैं, सेम वैसे ही वो साया कर रहा है। और जैसे ही वैभव ने ये चीज देखी और ऋतिक को बोला, ऋतिक! ऋतिक ने एक बदली हुई आवाज में कहा, ये मेरा बेटा है।
इससे दूर रह। अगर तू अपने और अपने परिवार की भलाई चाहता है तो इसको भूल जा। तुझे मैं कुछ नहीं कह रही, लेकिन हाँ, मेरे बेटे के बीच अगर तू आया ना तो तेरा वही हश्र होगा जो उस पंडित और तेरी बीवी का हुआ। बहुत रोकने की कोशिश करी थी उन्हें मैंने, वो माने नहीं। तू अब तक सिर्फ इसलिए ही बचा है क्योंकि तूने अब तक कुछ किया नहीं। भूल जा इसे, ये मेरा है। ये ऋतिक ने बोला और ज़मीन पे अचानक वो खड़ा हो गया और खड़ा होकर कह रहा, पापा मैं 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 सो रहा था, पता पता नहीं मेरे साथ में क्या हुआ। वैभव सब जानते थे, लेकिन वो ऋतिक को बोले तो बोले कैसे। उसी रात उन्होंने अपनी वाइफ को कॉल लगाई और कहा कि ऐसे ऐसे हुआ था और पंडित ने इधर गृह प्रवेश किया भी नहीं था और मैंने तुमसे झूठ बोला। बीवी ने एक की दस सुनाई और कहा कि फटाफट उस घर को खाली करो, दो चार दिन के अंदर उस घर को बेचो, जो करना है करो और उस घर से निकलो। वैभव ने कहा मुश्किल से मुश्किल दो तीन दिन की बात और है और मैं इस घर को खाली कर दूंगा। वो रात तो बिल्कुल ऐसे ही बीती। वो ऋतिक के साथ में ही सोए। अगली रात भी वो ऋतिक के साथ में ही यहाँ पे सो रहे थे। रात के तीन बजे के आसपास जब वो पानी पीने के लिए उठे, पूरे घर में ऋतिक मौजूद ही नहीं था। पूरा घर छान मारा, ऋतिक कहीं पर नहीं। जब वो ऊपर छत पे गए तो उन्होंने देखा कि ऋतिक यहाँ पे रेलिंग पे चल रहा है, किसी का हाथ पकड़ के। आंखें उसकी खुली हुई हैं, हंसे जा रहा है वो और किसी के साथ में वो चल रहा है। वही साया था वो जिसको उन्होंने कल देखा था। वो फटाफट से चुपचाप अपने घर में नीचे गए, दबे पांव, और उन्होंने वही राख उठाई और राख उठा करके सीधा ऋतिक के ऊपर फेंक के मारी। ऋतिक एकदम से होश में आया, वैभव ने उसे पकड़ा, वो गिरने वाला था, वैभव ने उसे पकड़ा और वापस छत पे लेकर के आ गए। उसी रात वो उस घर को छोड़ करके भाग गए और जब वो उस घर को छोड़ के भागे, लिटरली उन्हें उस घर के अंदर चीखें सुनाई दे रही थी, एक औरत की जो बहुत बुरी तरह चीख रही थी और वो लगातार ये कह रही थी कि मैं तेरा सर्वनाश कर दूंगी। वो रात वो अपनी बीवी के घर पे चले गए और उसके बाद से वो कभी वापस नहीं आए। जब वो यहाँ पे पड़ोसियों के पास में गए, उन्होंने उनसे पूछा कि आखिर इस घर में दिक्कत क्या थी, ये घर तो न्यूली कंस्ट्रक्टेड था, तो हुआ क्या? तो उनमें से एक पड़ोसी ने बताया, भाई साहब आज से करीबन करीब छः सात साल पहले की बात है, एक औरत यहाँ पे किराए पे रहती थी। उसके बारे में ज़्यादा लोग बात भी करना पसंद नहीं करते थे। कहा जाता था कि वो औरत काला जादू करती थी, वो बांझ थी। बांझ आप जानते होंगे, जो बच्चा ना पैदा कर पाए। वो बांझ थी, उसका पति उसको मारता था। एक दिन उसका पति रातों रात गायब हो गया। कहने वाले तो ये तक कहते हैं कि उसी औरत ने उस आदमी को यहाँ पे मारा था और उसकी लाश जो थी ना, वो शायद इसी गार्डन में गड़ी हुई थी। गार्डन को खोद करके देखा भी गया था, लेकिन कभी कोई कुछ मिला नहीं।
उसके बाद से ही वो इस एरिया के बच्चों को बहुत बुरी तरह घूरा करती थी और उसको एक लड़के की तलाश थी। वो चाहती थी कि उसका एक बेटा हो। वो काले जादू की प्रक्रिया में इतनी ज़्यादा झुलस गई कि रातों रात हमें उसके घर से लाल मिर्ची की बदबू, इसी के साथ साथ मांस मच्छी की बदबू, नवरात्रे हो, होली हो, दिवाली हो, लगातार मांस की बदबू उधर से आया करती थी। और कभी-कभी तो उस गार्डन के अंदर हमें किसी बिल्ली या किसी कुत्ते की यहाँ पे सरकटी लाश भी मिलती, लेकिन हमारी हिम्मत नहीं पड़ती थी कि हम कुछ उसको बोलें। हमारे जो आसपास के बच्चे थे उनके साथ कभी कुछ अजीब नहीं हो रहा था। हाँ भाई साहब, 2005-6 की बात थी ये। उसके बाद में 6 महीने तक उस औरत का कुछ नहीं पता। वो एक साल का एडवांस मकान मालिक को पहले देकर बैठी रहती थी और कहती थी कि इस घर में ज़्यादा आप दखल अंदाजी मत करना। मकान मालिक भी बूढ़ा आदमी था, वो भी दखल अंदाजी करता नहीं था। छः महीने तक उसका किसी को कुछ नहीं पता। छः महीने के बाद में जब उस घर को खोल के देखा गया तो वो औरत अपने बेड पे मरी पड़ी थी। उसकी लाश पूरी तरीके से सड़ चुकी थी, कीड़े पड़े हुए थे उसकी लाश के ऊपर, और इसी के साथ साथ एक कौवा जो था वो उसकी लाश के ऊपर था। और वो कौवा जो था ना भाई साहब, वो उसका पालतू था और वो अपने पास में उस कौवे को रखा करती थी। कहने वालों का तो ये तक कहना है कि उस कौवे में उसकी जान बसती थी और आज भी वो कौवा जो है ना, वो इस घर के आसपास ही मंडराता है। मकान मालिक ने रातों रात उस औरत की लाश को यहाँ पे गायब कर दिया, उसका अंतिम संस्कार किया, क्या किया हमें नहीं पता। उसके बाद से पाँच छः साल तक इस घर में कोई नहीं आया। मकान मालिक ने इस घर को तुड़वाया और इस घर को तुड़वा करके उसने आपको बेच दिया। घर में कोई भी अजीब चीज़ नहीं थी। ऐसा नहीं हो रहा था कि यहाँ पे कोई भूत प्रेत हमें महसूस होते हो या कोई औरत यहाँ पे घूमती हुई नजर आती हो, नहीं, ऐसा कुछ नहीं था। फिर आप जब इस घर में आए तो मैंने तो आपको बताना सही भी नहीं समझा, क्योंकि अगर मैं आपको बताता तो मकान मालिक मेरे से गुस्सा हो जाता, और मैं क्यों ही बताऊं आपको, क्योंकि कुछ अजीब तो आपके साथ भी नहीं हो रहा था ना आपने कभी किसी को कुछ बताया। कुछ हुआ है क्या आपके साथ? उसने पूरी बात बताई कि ये सब कुछ मेरे साथ में हुआ था। उस इंसान ने यही कहा कि वो औरत जो थी उसको हम ब्लैक लेडी कहा करते थे। कई लोग कहते थे कि वो एक काला साया है, इस नाम से उसको जाना जाता था, और शायद वो आपके बच्चे को अपने साथ में लेके जाना चाहती थी। वो तो मेहरबानी हो कि आपने सही समय पे एक सही कदम उठा लिया जिसके चलते आपका परिवार बच गया। उस दिन के बाद से वैभव कभी उस घर में नहीं गए। उन्होंने जब लेबर को भेजा इधर अपने घर में से सामान वगैरह को निकालने के लिए, तो वो लोग बेसमेंट में गए। वो बेसमेंट जो कभी भी वैभव ने खोलकर नहीं देखा था, वो घर में एक बेसमेंट भी था। घर बहुत ही ज़्यादा बड़ा था वो। उस बेसमेंट में वो गए तो वहाँ पे एक संदूक उनको मिला, और उस संदूक को लेकर के जब लेबर वापस उनके घर पे आए तो वहाँ पे एक औरत की तस्वीर उनको मिली थी। वो औरत बहुत गंदी दिखती थी, उसकी तस्वीर थी, और शायद वही वो एक ब्लैक लेडी थी जिसका जिक्र वो आदमी कर रहा था। उन्होंने उस संदूक को फेंक फूंक दिया और कुछ भी ऐसा नहीं हुआ। उस दिन के बाद से वैभव के साथ में तो कुछ नहीं हुआ, लेकिन ऋतिक की ज़िंदगी अगले तीन साल तक तबाह हो गई। ऋतिक को लगातार उस औरत का सपना आता और वो यही कहती कि अगर तू मेरे पास इस घर में वापस नहीं आया ना तो मैं तेरे माँ बाप को मार डालूंगी। खैर ऐसा कुछ नहीं हुआ, उन्होंने बहुत पंडित वगैरह को दिखा दिया, उन्होंने कहा ऐसा कुछ नहीं है, आत्मा जो होती है वो इस तरीके से बुलाने की कोशिश करती है और इस तरीके से वो पोजेशन अपना शो करती है, अगर तुम नहीं जाओगे तो ये धीरे धीरे करके जो तार है टूटता चला जाएगा। और ऐसा हुआ भी। उसके बाद से कभी भी ऋतिक को दो तीन साल के बाद में कभी ऐसा कोई सपना वगैरह नहीं आया। आज ऋतिक जो है वो काफ़ी बड़े हो चुके हैं, वैभव नए घर में रह रहे हैं, उनका परिवार भी सब कुछ ठीक है, लेकिन वो घर में जो भी उनके साथ इस शॉर्ट पीरियड के अंदर हुआ था उसको वो आज तक भुला नहीं पाए और आज भी वो सिर्फ अपने आप को ही यहाँ पे गुनहगार मानते हैं कि उनकी गलतियों के चलते ही उनकी बीवी का मिसकैरेज हो गया और अगर वो उस घर से पहले निकल जाते तो शायद इतना कुछ उनको झेलना नहीं पड़ता। तो यही थी पूरी की पूरी कहानी यहाँ पे। आप मुझे बताइए आपको ये कहानी कैसी लगी, अच्छी लगी या बुरी लगी। इसी के साथ में अगर आपके पास में भी कोई ऐसा ही horror और क्रीपी इंसिडेंट है तो आप मेरे साथ शेयर कर सकते हैं मेरी जीमेल और इंस्टा आईडी पर। जीमेल आईडी ऊपर दिखाई दे रही होगी आपको और इंस्टा आईडी का लिंक डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मौजूद है। दोनों ही प्लेटफॉर्म्स में से जिस भी प्लेटफॉर्म पे आप कंफर्टेबल हो वहाँ पे जा कर के अपनी स्टोरी मेरे साथ साझा कर सकते हैं। तो आज की वीडियो के अंदर बस इतना ही। जल्द मिलता हूँ एक अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।